ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है बड़ी खबर में। असम मेघालय बॉर्डर पर फायरिंग की घटना के बाद भड़की हिंसा में छह लोगों की मौत हो गई। पुलिस ने लकड़ी की तस्करी कर रहे एक ट्रक को रोका था, जिसके बाद झड़प हुई और एक फॉरेस्ट गार्ड सहित छह लोगों की मौत हो गई। इस घटना के बाद मेघालय सरकार ने अगले 48 घंटे के लिए सात जिलों में मोबाइल इंटरनेट सेवा बंद कर दी है। मेघालय के West Jaintia Hills, East Jaintia Hills, East Khasi Hills, Ri Bhoi, Eastern West Khasi Hills, West Khasi Hills और साउथ वेस्ट खासी हिल्स में इंटरनेट निलंबित किया गया है। मेघालय के सीएम केनराड संगमा ने कहा कि घटना में मेघालय के पांच और असम के एक वन रक्षक सहित कुल छह लोगों की मौत हो गई है। तो वहीं असम मेघालय विवाद को आपको ग्राफिक्स के जरिए समझाते हैं। मेघालय और असम के सीएम ने बात की है। मेघालय पुलिस की ओर से प्राथमिकी दर्ज कर जांच की गई है। घटना की मजिस्ट्रियल जांच शुरू कर दी जाएगी। ट्रक को मेघालय सीमा पर असम वन विभाग को एक दल ने रोका। ट्रक के ना रुकने पर फायरिंग की गई। ट्रक के ना रुकने पर वन विभाग के कर्मियों ने उस पर गोलियां चलाई। चालक, उसका एक सहायक और एक अन्य व्यक्ति को पकड़ लिया गया। एक अन्य व्यक्ति वहां से भाग निकला। वन विभाग के कर्मियों ने घटना की जानकारी अधिकारियों को दी। इसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची। मौके पर भीड़ एकत्रित हो गई। इसके बाद मौके पर भीड़ एकत्रित हो गई। गिरफ्तार किए लोगों की रिहाई की मांग करने के लिए भीड़ ने वन विभाग के कर्मियों और पुलिस को घेर लिया, जिसके बाद स्थिति को नियंत्रण करने के लिए अधिकारियों को गोलियां चलानी पड़ी। घटना में वन विभाग के एक होमगार्ड की मौत हो गई। दोनों राज्यों में हुआ था समझौता। मार्च में दोनों राज्यों के सीएम ने समझौते पर हस्ताक्षर किए थे, जिसके कुछ महीने बाद ये हिंसा हुई है। दोनों राज्यों के बीच आठ सौ चौरासी दशमलव नौ किलोमीटर लंबी सीमा के मुद्दे पर समझौता हुआ था। पांच दशक पुराने विवाद को हल करने के समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने समझौते को ऐतिहासिक बताया था। गृह मंत्री ने कहा था, हस्ताक्षर करने से सत्तर परसेंट विवाद सुलझ जाएगा। अन्य क्षेत्रों में विवाद को सुलझाने के लिए सरमा और संगमा ने अगस्त में बातचीत की थी। असम और मेघालय के बीच राज्यों में समझौता हुआ था।